हेलो बच्चों, मैं Sameer Sir आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ। Video number 18 of chapter number 7 P block elements. Present video में हम लोग ऑक्सो एसिड्स ऑफ हेलोजन की बात करने वाले हैं। फ्लोरीन जो है उसकी सबसे स्मॉल साइज है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाई है, इसीलिए फ्लोरीन एक ही ऑक्सो एसिड बनाता है जिसका नाम है, अ, फ्लोरिक एसिड या hypofluorous acid, H O F. MCQ के लिए इंपॉर्टेंट, कौन सा हेलोजन सिर्फ एक ही टाइप का ऑक्सो एसिड बनाता है? तो आंसर इज फ्लोरीन। फ्लोरीन का एक ही ऑक्सो एसिड पॉसिबल है, H O F, hypofluorous acid या फ्लोरिक एसिड। दूसरे हेलोजन्स के बहुत सारे ऑक्सो एसिड्स पॉसिबल है। मोस्ट ऑफ अनस्टेबल होने की वजह से प्योर स्टेट में आइसोलेट नहीं किए जा सकते, लेकिन एक्वियस सॉल्यूशन में ये सॉल्ट के फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। ये जो ऑक्सो एसिड्स हैं उनको हम लोगों ने टेबल में लिस्ट आउट किया हुआ है। चलो इसको समझते हैं बच्चों। देखो, अगर आप बुक की मेथड से टेबल लर्न करोगे तो थोड़ा टफ हो जाएगा, इसीलिए मैं इसको आसानी से आप लोगों को समझा देता हूं कि किस तरीके से ट्रिक की मदद से आप इसको लर्न कर सकते हो। तो इस टेबल को याद करने के लिए यहां पर आप लोग चार बार हेलिक एसिड लिख दो। क्यों? क्योंकि हेलोजन के ऑक्सीडेशन स्टेट्स हैं plus one, plus three, plus five और प्लस सेवन, तो चार ऑक्सो एसिड्स आएंगे जिनके अंदर ऑक्सीडेशन स्टेट्स आपके टोटल चार टाइप के होने वाले हैं, बराबर। तो यहां पर मैंने लिख दिया हेलिक एसिड चार बार। यहां पर आपका प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट, यहां पर प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट, यहां पर आपका फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट और यहां पर आपका सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट आएगा। यहां पर लिख दो फ्लोरीन, यहां पर क्लोरीन, यहां पर ब्रोमीन, यहां पर आयोडीन। ऑक्सो एसिड्स किस तरीके के होंगे? तो पहले क्लोरीन के लिख देता हूं, H C L O, H C L O two, H C L O three, H C L O four. Fluorine का एक ही ऑक्सो एसिड है, H C L, uh, sorry, H, H O F, बराबर। फ्लोरीन का एक ही ऑक्सो एसिड पॉसिबल है, एच एफ ओ लिखो, बराबर। ये चार ऑक्सो एसिड पॉसिबल नहीं है क्योंकि इसकी साइज बहुत छोटी है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत हाई है, तो ये दूसरे ऑक्सो एसिड्स नहीं बनाता। इसका एक ही ऑक्सीडेशन स्टेट होता है माइनस वन, बस बात खत्म। ब्रोमीन और आयोडीन के अंदर यहां पर आपका आएगा एच बी आर ओ, यहां पर आपका आएगा H I O. Plus three के ऑक्सो एसिड्स ब्रोमीन और आयोडीन के नहीं देखने को मिलते हैं। यहां पर H B R O three, H B R O four H I O three H I O four चलो ये टेबल तो लर्न हो गया। अभी नाम। सिर्फ़ इस ऑक्सो एसिड का नाम याद रख लेंगे, क्लोरिक एसिड, क्योंकि सबसे कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट वाला जो होता है, उसके अकॉर्डिंग बाकी के नाम दिए जाते हैं। तो ये क्लोरिक एसिड हो गया। इसमें से अगर आप ऑक्सीडेशन स्टेट कम कर रहे हो तो यहाँ पर आपका हो जाएगा क्लोरस एसिड। ये चीज़ जानते हो कि भाई हायर ऑक्सीडेशन स्टेट एक होता है, लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट अस होता है। तो यहाँ पर होता है क्लोरस एसिड। इससे भी ऑक्सीडेशन स्टेट कम करो तो हाइपो क्लोरस एसिड बराबर। अच्छा अब क्वेश्चन आता है ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ाओ तो तो यहाँ पर प्रीफिक्स पर लग जाएगा, पर क्लोरिक एसिड। बाकी के ऑक्सो एसिड के नाम याद रख सकते हो, यहाँ पे पर ब्रोमिक एसिड होगा, ये पर आयोडिक एसिड, ये ब्रोमिक एसिड या आयोडिक एसिड, ये आपका पर bromic acid, पर आयोडिक एसिड, ये ब्रोमिक एसिड या आयोडिक एसिड, ये होगा हाइपोब्रोमस एसिड, ये हाइपो आयोडस एसिड। अब क्वेश्चन आता है सर इसके स्ट्रक्चर कैसे ड्रॉ करेंगे, तो देखो स्ट्रक्चर एकदम आसान, एक ही फंडामेंटल यूनिट याद रखने का एच सी एल ओ। जैसे मैं क्लोरीन की बात करूँ तो H C L O, bromine की बात करूँ तो एच बी आर ओ, आयोडीन की बात करूँ तो एच आई ओ, बराबर। बाकी के ऑक्सो एसिड के स्ट्रक्चर ऐसे के ऐसे ही आ जाएँगे आपको देखना। मैं यहाँ पर क्लोरीन के चार ऑक्सो एसिड के स्ट्रक्चर बनाने जा रहा हूँ, आप लोग ध्यान से समझना। सभी के अंदर हम लोग पहले तो एच ओ सी एल कर देते हैं हाँ बच्चों, यहाँ पर H O C L, H O C L चार बार मैं लिखूँगा, H O C L, H O C L, H O C L हो गया। आ, अब ऑक्सो एसिड कैसे बनाने हैं उसकी ट्रिक समझ लो। देखो पहला है आपका हाइपोक्लोरस एसिड, तो उसका तो स्ट्रक्चर दिया हुआ ही है। देखो हाइपोक्लोरस एसिड का तो स्ट्रक्चर बनाया हुआ ही है एच सी एल ओ का, एच सी एल ओ का ये स्ट्रक्चर तो हमारे पास बना हुआ ही पड़ा है, बराबर। हम लोग दूसरे स्ट्रक्चर कैसे बनाते हैं वो देखो। तो यहाँ पर मैं क्लोरस एसिड बनाने जा रहा हूँ, chlorous acid H C L O two. H C L O two में से मैंने H O C L use कर लिया, मतलब एक ही ऑक्सीजन बाकी है ना, तो इस ऑक्सीजन को डबल बॉन्ड से जोड़ दो, खत्म। यहाँ पर मैं क्लोरिक एसिड बनाने जा रहा हूँ, क्लोरिक एसिड, तो H O C H C L O three होता है। एच ओ सी एल तो यूज कर लिया है, दो ऑक्सीजन बाकी है, तो एक ऑक्सीजन इधर, दो ऑक्सीजन इधर, क्लियर है।
इसके अंदर अगर मैं परक्लोरिक एसिड की बात करूं, परक्लोरिक एसिड, तो वो होता है H C L O four. एक ऑक्सीजन आ गया है, तीन ऑक्सीजन बाकी है, तो तीन ऑक्सीजन को डबल बॉन्ड से जोड़ दो, बस हो गया स्ट्रक्चर। अब आप ब्रोमीन का और आयोडीन का इसी मेथड से बना सकते हो, जहां पे ब्रोमीन है वहां पे क्लोरीन की जगह पे यहाँ पे ब्रोमीन कर देना या आयोडीन कर देना, बाकी के स्ट्रक्चर्स आपको बहुत आसानी से मिल सकते हैं। क्लियर है? चलो, ये तो ट्रिक हो गई स्ट्रक्चर की। अब इसमें से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या पूछा जाता है बच्चों, वो है आपका एसिडिटी का। तो इसमें से एसिडिटी का क्या ऑर्डर होता है? आपको कोई ऐसा बोले कि ती-, चार ऑक्सो एसिड्स हैं, कौन कौन से? H C L O, H C L O two, H C L O three, H C L O four. इसमें से सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड कौन है? तो इसके लिए ट्रिक याद रखो बच्चों कि जैसे जैसे ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ेगा, ट्रिक याद रखो कि ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ेगा ऐसे वैसे एसिडिटी भी बढ़ेगा। तो इधर ऑक्सीडेशन स्टेट फ्लोरीन का, सॉरी क्लोरीन का प्लस वन है, इधर प्लस थ्री है, इधर प्लस फाइव है और इधर प्लस सेवन है। तो H C L O four सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड हुआ। ऑक्सीडेशन स्टेट जैसे बढ़ेगा ऐसे ऐसे यहां पर आपका एसिडिटी जो है वो बढ़ता चला जाएगा। क्लियर है? अब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की बात करते हैं। जैसे ये तो सब क्लोरीन के दिए हुए थे इसीलिए आपको आ गया, बराबर। मैं आपको ऐसा बोलूं कि यहां पर आपको चार अलग-अलग ऑक्सो एसिड्स दे देता हूं। पहला दे रहा हूं एच एफ ओ, उसके बाद एच सी एल ओ, उसके बाद एच बी आर ओ और उसके बाद एच आई ओ। इसमें से सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड कौन सा होगा? तो इसके लिए याद रखो कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ेगी तो एसिडिटी बढ़ेगी। इसके लिए ट्रिक क्या है? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ेगी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ेगी तो आपकी एसिडिटी भी बढ़ेगी, एसिडिटी भी बढ़ेगी। तो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव फ्लोरीन है, बराबर, उसके बाद आपका क्लोरीन है, उसके बाद ब्रोमीन है, उसका, उसके बाद आयोडीन है। तो सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड कौन हुआ बच्चों? एच एफ ओ। क्लियर है? तो, अ, इस पार्ट में इतना ही, बाकी का बच्चों नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। Thank you, have a nice day.